हेलो केट्स कैसे हैं आप सब आशा करते हैं आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे मैं राखी सिंग आप सभी का हिंदी ऑनलाइन क्लास में स्वागत करती हूं बच्चों शुरू करते हैं अपना क्लास चीके सब्सक्राइए अपना क्लास ने पर लोग बच्चों अब हम लोग शाइट वर्ट्स पढ़ेंगे C, read after me, C, C, The, read after me, The, read after me, The, read after me, The बच्चों अब हम लोग जानेंगे एटिकेट्स के बारे में और फर्स्ट एटिकेट इस टेक बात एब्री डे मीन्स हमें रोज नहाना चाहिए नहाने से हमारे शरीर से आने वाले बदबू खत्म हो जाती है और सेकेंड एटिकेट इस वेर नीट एंड क्लीन क्लॉट्स मीन्स हम सभी को साप सुथरे कपड़े पहनने चाहिए दियर किट्स आशा करते हैं आप सभी लोग इन सभी चीजों का पालन करेंगे अब बढ़ते हैं अपनी क्लास की और क्लास शुरू करने से पहले हम लोग रिवीजन करेंगे आ से अह तक की वर्ड मा लगा पढ़िए आ से अनार आ से आम इसे इमली इसे एक उसे उल्लू उसे उन रिर से रिशी एसे एडी ऐसे एनक उसे ओखली आ से आरत अंग से अंगूर अह है खाली बच्चो मिलकर बजाओ ताली बच्चो इस वर्ड माला को एक बार और पढ़ते हैं पढ़िए आ आ इई उ उ रिर ए ए ओ आओ अंग आहा बच्चो इसी प्रकार आप सभी को भी आ से अहा तक की वर्ड माला को पढ़ना है अब पढ़ते हैं अपने में टॉपिक के और में टॉपिक में आज हम लोग सीखेंगे दो अक्षर वाले शब्दों को कैसे पढ़ा जाता है अच्चो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब हम दो अक्षरों को जोड़ कर एक शब्द बनाते हैं तो वह शब्द दो अक्षर वाला शब्द कहलाता है जैसे ए प्लस खा अब दोनों अक्षर को जोड़ देंगे तो बन जाएगा एक शब्द और यह होगा दो अक्षर वाला शब्द और दो अक्षर वाले शब्दों को कैसे पढ़ेंगे ए प्लस खा बराबर एक ऐसे ही पढ़ेंगे आ प्लस गा जोड कर पढ़ेंगे आग क्या पढ़ेंगे आग इसी प्रकार मेरे साथ पढ़िए आओ रा और क्या पढ़ेंगे और पढ़िए क ला कल क्या पढ़ेंगे कल ख ता खत घ रा घर जग जग म न मन फ ल फल क्या पढ़ेंगे फल क्या पढ़ेंगे फल पढ़िए उ न उन क्या पढ़ेंगे उन त न तन क्या पढ़ेंगे तन क्या पढ़ेंगे तो बताईए बच्चो आज क्या सीखा हम लोगों ने? हम लोगों ने सीखा जब हम दो अक्षरों को जोड़ते हैं और दोनों अक्षरों को जोड़कर एक शब्द बनाते हैं और उसे पढ़ते हैं तो वह शब्द दो अक्षर वाला शब्द होता है तो बच्चो इसी प्रकार आप सभी को भी दो अक्षर वाले शब्दों को जोड़ जोड़कर ज्यादा से ज्यादा पढ़ना है बच्चो अब हम देने जारे हैं आपको होमवर्क और होमवर्क नोट करने के लिए आप सभी लोग हिंदी की कॉपी, पेंसिल और एरेजर निकाल लीजे नोट कीजी आज का होमवर्क, आज का आपका होमवर्क है, दिए गए शब्दों में से दो अक्षर वाले शब्दों पर गोला बनाईए Dear kids, आशा करते हैं, आप सभी लोग ये होमवर्क good handwriting में पूरा करेंगे बच्चों, आशा करते हैं, आप सभी लोग ने आज की class enjoy की होगी Class देखने के लिए, thank you, thank you so much, keep learning, bye bye kids